नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंकज राय और आप देख रहे हैं divyagyan चैनल। आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का वीडियो मैं उन सारे अभ्यर्थियों के लिए लेकर के आया हूं जो UGC NET की परीक्षा देने जा रहे हैं, JRF की परीक्षा देने जा रहे हैं या UP TGT और PGT की परीक्षा देने जा रहे हैं। ऐसे सारे अभ्यर्थी अगर इस PRACTICE PAPER SERIES को देखेंगे तो उन्हें काफ़ी लाभ मिलेगा। आज से मैं एक नई PRACTICE PAPER SERIES या हम कह सकते हैं श्रृंखला की शुरुआत करने जा रहा हूं, जिसका पहला सेट आपके सामने लेकर के आया हूं। इस पेपर में आपको कुल 30 प्रश्न मिलेंगे जो हिंदी साहित्य और व्याकरण के अलग-अलग भागों से संबंधित हैं। चलिए बिना देर किए, बिना विलंब किए आज का PRACTICE PAPER SET शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, aadikal के अंतिम चरण के प्रसिद्ध कवि कौन थे? अब यहाँ अंतिम चरण बात की जा रही है, उस समय की बात नहीं की जा रही जब वज्रयान चल रहा था जिसमें 84 सिद्ध हुए थे। नाथ साहित्य की बात नहीं की जा रही है, जैन साहित्य की बात नहीं की जा रही है, रासो साहित्य की बात नहीं की जा रही है, बल्कि उस अंतिम समय की बात की जा रही है जब लोगों द्वारा बोली जाने वाली आम भाषा के शब्दों को साहित्य में वरीयता दीने जा, दी जाने लगी और कवि या रचनाकार अपनी भाषा के शब्दों में तब्दीली लाने लगे, भाषा का रूप बदलता हुआ दिखाई देने लगा। वह अंतिम चरण aadikal का, उसकी चर्चा हो रही है और उसके कवि की चर्चा हो रही है। कवि कौन थे? तो मैं बताना चाहूँगा कि उसके कवि थे अमीर खुसरो जी। बी विकल्प सही होगा। दूसरा प्रश्न <clears throat> आपके सामने है स्क्रीन पर, कन्नौज के राजा जयचंद्र की वीर गाथा का गान किया गया है किसकी पुस्तक में, कौन था रचनाकार और कौन थी पुस्तक? ठीक है, तो मैं बताना चाहूंगा कि भट्ट केदार कृत यानी भट्ट केदार द्वारा रचित जयचंद प्रकाश। देखिए नाम से ही आपको पता चल जाएगा जयचंद की वीर गाथा का, का वर्णन किसमें है, उन्हीं के नाम पर लिखी गई है यह पुस्तक जयचंद प्रकाश, और इस पुस्तक में उनकी वीर गाथा का वर्णन भट्ट केदार जी ने किया है। तीसरा प्रश्न, हिंदी काव्य में प्रयुक्त होने वाला बारहमासा सबसे पहले किस ग्रंथ में मिलता है? बारहमासा जिसमें बारह ऋतुओं का, या हम कह सकते हैं कि बारह महीनों का वर्णन, ऋतुएं नहीं कह सकते हैं, बारह महीनों का वर्णन होता था और अलग-अलग अलग-अलग महीनों में जो ऋतुओं का अलग-अलग तरह का प्रभाव होता था, मौसम का जो अलग-अलग प्रभाव होता था, खास करके इस तरह की कविता विरह या वियोग का वर्णन करने में ज़्यादातर प्रयोग की जाती थी। यह एक शैली थी कविता लिखने की जिसमें ऋतुओं, जिसमें महीनों का सहयोग लिया जाता था और उस महीने के स्वभाव के अनुकूल ही कविता की पंक्तियां लिखी जाती थी। तो हिंदी काव्य में बात आती है कि प्रयुक्त होने वाला बारह मासा सबसे पहले किस ग्रंथ में मिलता है, तो वह मिलता है मित्रों, बी विकल्प सही है, बिसल देव रासो, जिसमें वियोग वर्णन किया गया है कि बिसल देव किसी से बिछुड़ गए थे और वो किससे बिछुड़े थे। इस सब की ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आप मेरे लौकिक साहित्य और रासो साहित्य को अच्छी तरह से देखिए, वह वीडियो खोलिए, उसमें आपको डिटेल में बिसल देव रासो के बारे में जानकारी मिलेगी।
चौथा प्रश्न है, रेवा तट पृथ्वीराज रासो का एक भाग है, लेकिन आपको बताना है कि यह कौन सा सर्ग है, कौन सा पार्ट है, पृथ्वीराज रासो का कौन सा भाग है रेवा तट। एक अध्याय का नाम है रेवा तट, कौन सा है वो? बाईसवां, चौबीसवां, पच्चीसवां या सत्ताईसवां? तो सही उत्तर है मित्रों सत्ताईसवां, डी विकल्प सही है। यहां बात हो रही है, क्षमा करें बीच बीच में कभी कंप्यूटर महाराज कुछ कुछ न कुछ दिखा देते हैं। यहां मैंने बात किया आपको उस पृथ्वीराज रासो की जी जो चंद्रवरदाई द्वारा लिखी गई थी, उसको पूर्ण किया गया था उनके पुत्र द्वारा। पांचवां प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो में कुल कितने सर्गों का समावेश है? पृथ्वीराज रासो में मित्रों सिक्सटी नाइन, उनहत्तर हम कह सकते हैं सर्गों का समावेश है। सर्ग यानी अध्याय या पार्ट कह सकते हैं। प्रश्न संख्या छह, ऐसे रासो ग्रंथ के रचनाकार का नाम बताइए जिसकी रचना अजमेर के शासक से संबंधित है। अजमेर के शासक से संबंधित है किसकी रचना? ऐसे ऐसे रचनाकार का नाम बताना है। तो बी देखिए नरपति नाल लिखा है, ठीक है, छठवें का बी विकल्प नरपति नाल। इन्होंने क्या लिखा है नरपति नाल ने, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में आ, लिख करके बताना है कि इनकी रचना का क्या नाम था। इनकी रचना रासो करके लिखी गई, कौन सा रासो, वो कौन सा रासो है, पृथ्वीराज है कि खुमाण है कि बिसलदेव है कि परमाल है, वो आपको बताना है। सातवां प्रश्न है छंदों का अजायब घर। प्रश्न जरा समझिएगा, छंदों का अजायब घर कौन सा ग्रंथ कहलाता है? परमाल रासो, बिसलदेव रासो, खुमाण रासो या पृथ्वीराज रासो? सातवें का उत्तर है डी, पृथ्वीराज रासो। छंदों का अजायब घर, एकदम बढ़िया से बढ़िया तराश करके छंद जो है पृथ्वीराज रासो में लिखे गए हैं, रच, रच, रचे गए हैं हम कह सकते हैं, जो कि पृथ्वीराज के दोस्त चंद्रबरदाई ने रचा है और एक से बढ़िया एक छंद उसमें डाले गए हैं। प्रश्न संख्या आठ देख लीजिए, पृथ्वीराज रासो का वर्ण विषय है। पृथ्वीराज रासो में किस चीज का वर्णन है? राजनीतिक महाकाव्य का, राजनीतिक महाकाव्य है या सांस्कृतिक महाकाव्य है या श्रृंगार गाथा है या वीर गाथा है? तो सही उत्तर है मित्रों ये वीर गाथा है। हालांकि उसमें श्रृंगारिक बातें कही गई हैं, कहीं कहीं श्रृंगारिक अंश भी है, लेकिन मुख्य रूप से इसको वीर गाथा ही कहा जाएगा। आगे आ जाइए नौवां प्रश्न, खुमाण रासों में है। खुमाण रासों में क्या है भाई? पृथ्वीराज की यश का वर्णन है या राजा शिव सिंह की वीरता का है या आल्हा उदल की वीरता का है या चित्तौड़ के खुमाण के युद्धों का वर्णन है? तो मैं कहना चाहूंगा कि इसमें खुमाण रासों में चित्तौड़ के खुमाण के युद्धों का वर्णन है।
दसवां प्रश्न है, विसलदेव रासों में राजा विसलदेव के साथ किसके विवाह? अब देखिए ऊपर था एक प्रश्न विसलदेव से संबंधित, जिसमें कहा गया था बारह मासा वाली बात, ठीक है। विसलदेव रासों में राजा विसलदेव के साथ किसके विवाह, वियोग और पुनर्मिलन की कथा है? राजेश्वरी, भानुमति, राजमती या संयोगिता? तो संयोगिता और राजमती तो सवाल ही नहीं, राजेश्वरी तो सवाल ही नहीं है। दसवां प्रश्न का सी विकल्प है राजमती, ठीक है। आगे आ जाइए। ग्यारहवां प्रश्न है, डॉक्टर नरोत्तम स्वामी रासो शब्द की व्युत्पत्ति किस शब्द से मानते हैं, यानी कौन से शब्द से रासो शब्द निकला है? रासक से, रसिक से, रास से या रासो से? रासो खुद है तो वो रासो से निकलेगा क्या? वो तो सवाल ही नहीं है। डॉक्टर नरोत्तम स्वामी कहते हैं कि भाई रासो शब्द जो है वो रसिक से निकला है। ये खाली मैं इनकी बात कर रहा हूं, डॉक्टर नरोत्तम स्वामी की। और कई लोगों ने, किसी ने तो रास भी कहा है, किसी ने रासक भी कहा है, ठीक है। यहां बात डॉक्टर नरोत्तम स्वामी की हो रही है। आगे आ जाइए। बारहवां प्रश्न है, रासो शब्द का संबंध रामायण के किससे जोड़ा है? रामायण से किसने जोड़ा है? कौन ऐसा व्यक्ति है जिसने रासो का संबंध रामायण से जोड़ा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नरोत्तम स्वामी, गणपति चंद्र गुप्त या राहुल सांकृत्यायन? उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ए विकल्प मित्रों सही है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासों का संबंध रामायण से जोड़ने की कोशिश की है। तेरहवां प्रश्न आपके सामने है, आदिकालीन काव्य में किस प्रवृत्ति का अभाव है? आदिकालीन जो काव्य लिखे गए हैं उसमें कौन सी ऐसी प्रवृत्ति है, कौन सी ऐसी विशेषता है जिसका अभाव देखने को मिलता है? प्रकृति चित्रण है कि नहीं है? राष्ट्रीय चेतना, भक्ति या श्रृंगार, कौन सी चीज का अभाव देखने को मिलता है? तो तेरहवें का वी विकल्प सही है, राष्ट्रीय चेतना नहीं मिलती। उसमें राष्ट्र में क्या हो रहा है, लोग कैसे मर रहे हैं, जी रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कितना परेशान है, समाज की क्या स्थिति चल रही है, उन सब लोगों को जो रासो साहित्य लिखने वाले थे उनको क्या जरूरत थी सब फालतू चीज़ों का वर्णन करने। वो तो जिस राजा के अंडर में रहते थे बस उनकी तारीफ में जितना हो सका उतना कसीदे गढ़े। फिर से हमारे कंप्यूटर महाराज बीच बीच में अपनी गुस्सा दिखा रहे हैं। चौदहवां प्रश्न, राहुल सांकृत्यायन के अनुसार हिंदी के प्रथम कवि हैं। राहुल सांकृत्यायन किसको मानते हैं? राहुल सांकृत्यायन जो घूमने में बड़ा विश्वास करते थे, पूरी जिंदगी इनकी घूमने में चली गई और कई देशों का दौरा किया और कई भाषाएं सीखी। राहुल सांकृत्यायन जी कहते थे कि भाई इनका तो विश्वास था कि शैर कर दुनिया की गालिब जिंदगानी फिर कहाँ, जिंदगी कर कुछ रही तो नौजवानी फिर कहाँ। तो सरहपाद, शालिभद्र सूरी, चंद्रबरदाई या स्वयंभू। राहुल सांकृत्यायन जी कहना चाह रहे हैं कि हिंदी का जो प्रथम कवि था वो था चंद्र सरहपाद, वो चंद्रबरदाई को नहीं मानते हैं। चंद्रबरदाई को किसने माना है ये कमेंट में आप लिख करके बताइएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न अक्सर आता है कि चंद्रबरदाई को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है, ठीक है, ये जरूर लिख करके मुझे बताइएगा। सरहपाद कौन थे ये भी लिख करके कमेंट में बताइएगा। हालांकि इतना बता देता हूं कि ये वज्रयान से संबंधित थे, ठीक है, आदिकाल के ही कवि थे, लेकिन वज्रयान संप्रदाय के थे। चौरासी सिद्धों में इनका भी नाम देखने को आत मिलता है। चलिए आगे आ जाइए। तो राहुल सांकृत्यायन जी ने सरहपाद को हिंदी का प्रथम कवि माना है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। पंद्रहवां प्रश्न है, सिद्ध साहित्य से तात्पर्य है। सिद्ध साहित्य से तात्पर्य क्या है? सिद्ध साहित्य से तात्पर्य था वज्रयान परंपरा से, जहां जो बौद्ध धर्म के सिद्ध थे, चौरासी सिद्ध, इन आचार्यों की बात की गई है। वज्रयान परंपरा के सिद्ध आचार्यों द्वारा रचित जो साहित्य है वही सिद्ध साहित्य कहलाया है। और ये चौरासी सिद्ध हुए थे और इन लोगों में से कुछ लोगों ने रचनाएं की थी, कुछ लोग नहीं भी किए थे। आगे आ जाइए, कुछ लोगों की नहीं भी मिलती है। सोलहवां देख लेते हैं, सिद्ध कवियों में दार्शनिक कवि है। किसको दार्शनिक कवि कहा गया है सिद्ध कवियों में से? सरहपाद, कन्हपा, गोरखनाथ, लुईपा, ये जो सिद्ध कवि हैं, इसमें गोरखनाथ को भी घुसा दिया गया है। हालांकि गोरखनाथ ऐसा कहा गया है कि ये बाद में आए हैं, उसमें ये नाथ संप्रदाय के प्रणेता माने जाते हैं गोरखनाथ जी। तो सिद्ध कवियों में दार्शनिक कवि है कौन, आपको सोचना है। उत्तर है बी विकल्प, कन्हपा को दार्शनिक कवि कहा गया है। दार्शनिकता इनमें दिखती है इनकी रचनाओं में। सत्रहवां, ढोला मारूरा दूहा का वर्ण विषय है। ढोला मारूरा दूहा में क्या, किस चीज का वर्णन किया गया है? प्रेम वर्णन है या आश्रयदाता की प्रशंसा है या युद्ध का वर्णन है, ग्यारहवीं सदी के लोकगीत का वर्णन है, किसका वर्णन है? तो ढोला मारूरा दूहा, ठीक है, इसमें इसमें ढोला और मारू ये दोनों के प्रेम का वर्णन है, ठीक है। तो सत्रहवें का क्या विकल्प सही होगा मित्रों? डी विकल्प। डी विकल्प देख लीजिएगा, ग्यारहवीं शती के लोक जीवन का वर्णन है, ठीक है, प्रेम का वर्णन तो है ही है, आश्रयदाता की प्रशंसा, युद्ध का वर्णन, आश्रयदाता की प्रशंसा इसमें देखने को नहीं मिलती, युद्ध का वर्णन नहीं है। ग्यारहवीं शताब्दी के लोक जीवन का वर्णन, ये बात ज्यादा उपयुक्त है ढोला मारूरा दुहा के विषय में, ठीक है। अक्सर यह प्रश्न भ्रमित कर देता है।
सत्रहवां का डी था। अब आ जाइए अठारहवें प्रश्न पर। विद्यापति पदावली में किस रस की प्रधानता है? विद्यापति की पदावली और विद्यापति को मै, मैथिल कोकिल भी कहा गया है, ठीक है, जो मिथिला भाषा को, मैथिली भाषा को बड़ी प्रमुखता दिए हैं अपनी पदावली में। अठारहवें का बी विकल्प सही है, श्रृंगार रस। अठारहवें का बी विकल्प सही है, श्रृंगार रस की प्रधानता देखने को मिलती है, क्योंकि श्रृंगार के द्वारा ही इन्होंने भक्ति को समझाने की कोशिश की है। उन्नीसवां, विद्यापति की पदावली में है क्या मिलता है भाई? आश्रयदाता की प्रशंसा है, वीर रस की प्रधानता है, श्रृंगार रस की प्रधानता है, भक्ति और श्रृंगार दोनों हैं। तो उन्नीसवें का डी विकल्प है, भक्ति और श्रृंगार दोनों हैं, ठीक है। लेकिन ऊपर के प्रश्न में आपने, आपको अगर लगाना पड़ेगा तो देखिए यहां पर भक्ति रस की बात नहीं की गई है, इसलिए मैंने श्रृंगार रस कहा था। अगर यहां भक्ति होता तो भक्ति और श्रृंगार अलग-अलग नहीं लिखा जा सकता, क्योंकि विद्यापति की पदावली में दोनों चीजें देखने को मिलती हैं। इसलिए देखिए अगले प्रश्न में आपको भक्ति और श्रृंगार दोनों कहा गया है। बीसवां प्रश्न, निम्न में से कौन सी रचनाएं विद्यापति की नहीं है? तो बताना चाहूंगा बरवै रामायण और गीतावली। ये बरवै रसायन लिखा है, रामायण होना चाहिए एक्चुअली यहाँ पर, और डी विकल्प जो है वो सही है। इक्कीसवां प्रश्न, कनक कदली पर सिंह समारल तापर मेरु समाने, उपर्युक्त पंक्ति के रचनाकार हैं, उपर्युक्त पंक्ति के रचनाकार हैं विद्यापति जी। आगे आ जाइए बाईसवां प्रश्न, विद्या पृथ्वीराज रासो बिल्कुल अनैतिहासिक ग्रंथ है, यह कथन किसका है? कौन कहा है कि यह अनैतिहासिक ग्रंथ है? इसमें जो तथ्य दिए गए हैं वो बिल्कुल मैच नहीं करते हैं इतिहास से, बातें बड़ी कोरी कल्पना लगती हैं, कहीं कहीं बड़ा झूठ नजर आता है। यह बात किसने कही थी कि भाई पृथ्वीराज रासो बिल्कुल अनैतिक, अनैत अनैतिहासिक, अनैतिहासिक मतलब जो इतिहास से संबंधित नहीं है, इसकी घटनाएं, इसकी चीजें इतिहास से पूरी तरह से मैच नहीं करती हैं, इसमें कई चीजें गलत नजर आती हैं। यह बात किसने कही थी? बाईसवें प्रश्न का ए विकल्प सही होगा, गौरी शंकर हीराचंद्र ओझा जी ने यह बात कही थी कि यह एक अनैतिहासिक ग्रंथ है। आ जाइए तेईसवें प्रश्न पर, देसिल बयना सब जन मिठ्ठा तै तैसन जपयो अब हट्ठा, प्रस्तुत पंक्ति किस कवि की है? देसिल बयना सब जन मिठ्ठा, जगनिक की, चंद्रवरदाई की, विद्यापति की या मधुकर की? तेईसवें का सी विकल्प सही है, विद्यापति का। विद्यापति जी कहते थे कि देशी भाषा में रचना करिए, देशील बैना जो होता है वो सब जन मीठा, सभी लोगों को अच्छा लगता है, देशी भाषा जो होती है वो सभी लोगों को मीठी लगती है। चौबीसवां प्रश्न, दव का दाधा हो कूपल ले, जीभ का दाधा न पाल्हवई, उपर्युक्त काव्य पंक्ति किस रासो ग्रंथ, रासो में वर्णित है? कौन सा रासो ग्रंथ है जिसमें वर्णित है ये उपर्युक्त पंक्ति? दव का दादा हो कूपल लेई, पृथ्वीराज रासो, खुमाण रासो, बिसलदेव रासो या इनमें से कोई नहीं। चौबीसवें प्रश्न का विकल्प सी सही है, बिसलदेव रासो। बिसलदेव रासो जिसमें प्रेम का वर्णन किया गया है और महाराज बिसलदेव जी की बात की गई है। पच्चीसवां प्रश्न, बारह बरस लो कूकर जीव है और तेरह लो जिये सियार, बरस अठारह छत्री जीव है आगे जीवन को धिक्कार। बारह बरस लो कूकर जीव है और तेरह लो जिये सियार, बरस अठारह छत्री जीव है आगे जीवन को धिक्कार। ये पंक्तियां किस रासो काव्य की हैं? पच्चीसवां बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये खुमाण रासो की है मित्रों, खुमाण रासो, ठीक है, खुमाण रासो इसमें किसका वर्णन है? उसमें किसी की वीरता का वर्णन है? आप मुझे लिख करके कमेंट बताइएगा, बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहता। छब्बीसवां प्रश्न, जहां मन पवन, जहां मन पवन न संचरह, रवि शशि नाहा पवेश, तहि वट चित्त विसाम करू, सरहे कही उवेश। यह पंक्ति किससे संबंधित है? यह पंक्ति मित्रों सरहपाद जी से संबंधित है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट होते हैं UGC NET में, अक्सर किसी कवि की लिखी हुई बात दे दी जाती है और हमको याद नहीं रहता, तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को आपको तो बाय हार्ट करना पड़ेगा, मतलब कंठस्थ करना पड़ेगा। इसके लिए कोई मंत्र नहीं है, कोई ट्रिक नहीं है। और आज के पेपर में मैंने ज़्यादातर याद करने वाले ही प्रश्न रखे हैं जो आपको याद करना पड़ेगा, जिसके लिए कोई ट्रिक नहीं है। सत्ताईसवां प्रश्न है, आदिकालीन किस रचना में तिरहुत के शासक की प्रशंसा का वर्णन है? आदिकाल की किस रचना में तिरहुत के शासक की प्रशंसा का वर्णन है? सत्ताईसवां का डी विकल्प सही है, कीर्तिलता। कीर्तिलता, कीर्ति पताका, ठीक है, ये सब आपने सुना होगा, विद्यापति की रचनाएं हैं। अट्ठाईसवां, हिंदी में नक्शिक वर्णन की श्रृंगार परंपरा का आरंभ माना जाता है। अभी तक आपने जाना कि भैया हम्म, परमाल रासो जो लिखा गया था, ठीक है, उसमें बारह मासा का वर्णन सबसे पहले किया गया है। अब यहां प्रश्न आ गया कि हिंदी में नक्शिक वर्णन यानी नाक से लेकर के सिर तक, ठीक है, नख यानी नाखून से नीचे, पैर के नाखून से लेकर के शिख यानी शिखा तक का वर्णन श्रृंगार परंपरा का आरंभ माना जाता है कहां पर? नक्शिक वर्णन यानी ए टू जेड हर एक अंग का वर्णन कहां से परंपरा ये शुरू हुई, श्रृंगार परंपरा का आरंभ माना जाता है परमाल रासों से, संदेश रासक से, राहुल राहुल वेल से या गाथा सप्तशती से। अट्ठाईसवें का सी विकल्प सही है, राहुल वेल से। नक्शिक वर्णन याद रख लीजिएगा, ये सब बड़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद करना पड़ेगा आपको। उनतीसवां प्रश्न है, आदिकाल में किस प्रकार के साहित्य की रचना अधिक हुई? जैन साहित्य, सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, रासो साहित्य, चार साहित्य मिलते हैं। आप इन चारों साहित्यों पर मेरी वीडियो देख सकते हैं, मैंने डाला है अपने चैनल पर divyagyan पर। उनतीसवां प्रश्न है, इसका उत्तर ए विकल्प सही है, जैन साहित्य। आदिकाल में में किस प्रकार के साहित्य की रचना अधिक हुई? जैन साहित्य की रचना अधिक हुई है उनतीसवें में। आगे आ जाइए, तीसवां प्रश्न है, नारी की निंदा किस संप्रदाय में होती है? इसी को अगर उल्टा कर दिया जाए कि नारी की प्रशंसा किस संप्रदाय में अधिक होती थी, तो आप लिखेंगे कौन सा संप्रदाय? सिद्ध संप्रदाय। सिद्ध संप्रदाय जो चौरासी सिद्ध हुए थे वो लोग नारी, ये बौद्ध बौद्ध धर्म में जो हीनयान और महायान था, ठीक है, वहां से ये सिद्ध संप्रदाय निकला था, जो जो वहां से वज्रयान निकाले थे। और सिद्ध संप्रदाय, क्योंकि ये चौरासी सिद्ध थे, इन्होंने जो संप्रदाय निकाला था उसी को सिद्ध संप्रदाय कहते हैं, उसी को वज्रयान भी कहा जाता है, ठीक है। और नारी की निंदा किस संप्रदाय में होती थी? तो नारी की निंदा नाथ संप्रदाय में होती थी, क्योंकि सिद्ध संप्रदाय ने जो रायता फैलाया था कि स्त्रियों का भोग करो और जब तक भोग नहीं करोगे निर्वाण नहीं मिलेगा, तो मतलब स्त्रियों की तरफ बड़ा झुकाव था, स्त्री भोग की वस्तु बना दी गई थी सिद्ध संप्रदाय में, जिसका नाथ साहित्य, नाथ संप्रदाय वालों ने बड़ा विरोध किया। हमारे उत्तर प्रदेश के ये मुख्यमंत्री, हम कह सकते हैं यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी नाथ संप्रदाय से ही जुड़े हुए हैं, ठीक है। गोरखनाथ मंदिर जो गोरखपुर में है, उत्तर प्रदेश का एक शहर है गोरखपुर, वहाँ पर जो गोरखनाथ मंदिर है उसके मुख्य हम कह सकते हैं कि महंत हैं योगी आदित्यनाथ जी। और ये लोग क्या करते हैं, कान फाड़ करके एक एक कन मतलब कान फाड़ करके एक बाली पहनते हैं, उसमें कान को फाड़ करके। तो आप देखे होंगे कि योगी आदित्यनाथ के कानों में हमेशा एक बाली नजर आती है आपको। तो ये नाथ संप्रदाय के जो संत होते थे उनकी विशेषता होती थी। गोरखनाथ जी इसके प्रणेता थे, इसके हम कह सकते हैं कि जनक माने जाते हैं। और नारियों की निंदा ये लोग कहे हैं कि भाई नारी से बड़ा दूर रहो, ठीक है। तो नारी से दूर जरूर रहिए, लेकिन अपने माता पिता की इज्जत करिए, माँ की खास तौर पर, क्योंकि वो जननी है आपकी। और नारियों में बहुत सारी नारियां ऐसी हैं जिनसे हम कह सकते हैं कि हमारा जीवन जुड़ा है। हम तो कहते यही कहते हैं कि नारी श्रद्धा की वस्तु है, नारी पूजा की वस्तु है। इन्हीं शब्दों के साथ वाणी को विराम देता हूं। अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ मैं फिर आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।